नमस्कार दोस्तों, मैं मुकुंद राउत, आपका स्वागत है laundry knowledge and chemicals में। दोस्तों, आज का टॉपिक है ऑयल के दाग और ग्रीस के दाग निकालना। तो दोस्तों, ऑयल के दाग और ग्रीस के दाग कैसे निकालते हैं यह आपको लाइव दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ये है एक्सल स्टेन रिमूवर। तो पहले अकेले एक्सल स्टेन रिमूवर से ही देखते हैं क्या होता है। ये इसका जो नोक होता है, कपड़ा बिगर गीला किए इस पे थोड़ा रबिंग करने का। देख सकते हैं दोस्तों, ये दाग पूरी तरह से निकल गया। ये है आपके सामने। तो दोस्तों, जब दाग कच्चा होता है तो एक्सल स्टेन रिमूवर निकाल देता है, मगर जब दाग बहुत ही पुराना हो जाता है तब आपको मदद लेनी चाहिए S S C I ink stain remover की। तो कैसा होता है कि जब कोई बोझा बड़ा होता है तो क्या बोलते हैं, ज़रा हाथ लगाओ, उठाने में मदद करो, किसी की मदद लेना पड़ती है जब बोझा बड़ा होता है। ठीक उसी तरह से जब दाग पुराना हो जाता है, बहुत पुराना, कितना भी पुराना हो, एक साल दो साल, तब इसी की मदद ले सकते हैं। तो इसी को कहना कि साथी थोड़ा हाथ बटाना, इसी तरह से अब ये थोड़ा हाथ बटाएगा ये स्टेन रिमूव करने में। तो इन नोक से थोड़ी रबिंग करने की इसकी, और थोड़ा ये ब्रश, ये टूथब्रश है दोस्तों, बहुत पुराना है मगर ये बहुत अच्छी तरह से दाग निकलता है। घंटों नहीं दोस्तों, मिनटों नहीं, सेकंडों पे चलना है। ये आप देख सकते हैं, ये दाग निकल गया। तो इसकी मदद ले सकते हैं पुराने दाग निकालने में। तो आपको ग्रीस का दाग निकालने में अभी कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि कलर कपड़ा हो, रंगीत कपड़ा हो, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। इसलिए आप किसी पर के भी ग्रीस के दाग निकाल सकते हो। ये देखो, ये ग्रीस का दाग निकल गया और बहुत जल्दी और आसानी से, इसको ज़्यादा घिसने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती।
ये इसी तरह से पूरा निकल गया। ये दाग पूरी तरह से निकल गया। अभी ये जो दाग फैल गया है ये वॉशिंग में निकल जाएगा। अब उसी तरह से ये एक शर्ट है, इस पर ऑयल के धब्बे लगे हैं। ये देखो आस्तीन पे, ये सामने फ्रंट पे ये ऑयल भरा हुआ है। तो दोस्तों, हमने ये स्टेन निकालने के लिए दो सौ रुपये चार्ज किया है और कस्टमर को भी कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि उनका कपड़ा फिर यूज़ में आ रहा है, क्योंकि ऐसा वो पहन नहीं सकते। तो क्या करते हैं, कुछ पार्ट के दाग निकाल के देख देखते हैं कैसे निकालना है ये दाग। तो हमने क्या कर लिया, इस दाग को टारगेट करते हैं। तो पहले देखते हैं क्या होता है खाली एक्सल स्टेन रिमूवर से। ये इतना पावरफुल है दोस्तों कि अकेले ही काम करता है, कहता है कि मुझे किसी की ज़रूरत नहीं। मगर फिर भी क्या होता है, बहुत पुराना दाग रहा तो फिर यस या स्टेन रिमूवर की आप मदद ले सकते हैं। बस ये दाग निकल गया। अब और दूसरे स्टेन को टारगेट करते हैं थोड़े अंदर के बीच में ये दाग लगा दिया, दाग पे एक्सल स्टेन रिमूवर लगा दिया, थोड़े ऐसा मसलते हैं। कौन से भी पद्धत आप यूज़ कर सकते हैं, पैडिंग की करो, ब्रश की करो या हाथ की करो। इतना ही मसलने पर ये दाग पूरा निकल जाता है। ये यहाँ का दाग पूरा निकल गया। नहीं तो हम इसको पानी में भी डुबा के चेक करते हैं पूरा निकल गया क्या नहीं निकल गया।
ये गीला होने के बाद इतना परफेक्टली दिखता नहीं है, मगर ये जो एक्सल स्टेन रिमूवर है, ये ऑयल के दाग के लिए बहुत ही कारागिर है। और कौन से भी कपड़े पे हो, जैसे कि सूट हो, साड़ी हो, ज़्यादा महँगे कपड़े हो, तो भी ये बहुत आसानी से इसके दाग निकलता है। अभी ये ये जो है ऑयल भरा है इतना, तो इसको कितने टाइम में निकालते हैं देखो। पूरे दाग को टारगेट कर लिया, ब्रश से ब्रशिंग कर दिया, बस हो गया। अभी ये दाग, ये ये दाग पूरा निकल गया है, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। अभी इसको सूखने देंगे, सूखने के बाद जब वॉश वॉशिंग करेंगे तो यहाँ दाग नहीं दिखेगा। अगर कोई हार्ड दाग है तो अगर वो दिख रहा है 10-20 परसेंट, तो यही क्रिया आप दोबारा कर सकते हैं, क्योंकि कस्टमर को गारंटी दिए वाली होती है, उसका चार्ज लगाए वाला होता है कि ऑयल के दाग कैसा है, ये तो निकल गया मगर दिखता नहीं है क्योंकि ये गीला हो गया। ठीक उसी तरह से कुछ दिखने वाले दागों में से ये जो पैंट है इस पे छींटे उड़े वाले हैं, ये ऐसे छींटे हैं, तो ये छींटे कैसे निकते निकलते हैं देखते हैं, टारगेट करते हैं इस छींटे को। तो क्या करते हैं, पहले इंक स्टेन, ये धो धो के बहुत पुराना हो गया है तो भी नहीं निकले, तो ink stain remover, Excel stain remover और ये निकल गया। ये साफ दिखता है क्योंकि काला था तो अभी नहीं बचा। तेल के दाग दिखते नहीं है, निकले निकल गए हैं या नहीं निकल गए यह दिखते नहीं है। अब इसी तरह इसको टारगेट कर सकते हैं। ये साफ दिखता है, निकल गया क्या नहीं निकल गया। ये साफ दिख रहा है, यहाँ से निकल गया। अब फिर दूसरे दाग को टारगेट करते हैं, ये दाग को टारगेट करते हैं।
ये दाग निकल गया। क्योंकि ये डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, बहुत सेफ़ है, मगर बहुत स्ट्रांग है। सूट पे हो, साड़ी पे हो, इसी तरह डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। तो ज़्यादा घिसने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अभी ये जो पैंट है, ये सामने से जो दाग लगे वाले हैं, इसको भी हमने एक सौ पचास रुपये चार्ज किए वाला है। तो फिर उससे क्या हो जाता है कि दाग निकालने में खर्चा तो कुछ नहीं आता, मगर हमें अच्छा खासा अमाउंट मिल जाता है, क्योंकि गारंटी ही दी वाली रहती है कि दाग निकल गए तो पैसे दो, फुल गारंटी 99 परसेंट दाग निकल गए तो पैसे दो, इतनी गारंटी रहती है। तो फिर हमारा जो कुछ टाइम जाता है, टाइम का भी पैसा वसूल हो जाता है और कस्टमर खुश हो जाता है। ये आपके सामने कोई भी दाग को अगर टारगेट करते हैं तो इजी दाग निकल जाता है। और हमारे लॉन्ड्री में दाग निकालने में, दाग निकालने को बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि क्या हो जाता है, जब हम दाग निकालते हैं तब क्या हो जाता है कि हमारे लॉन्ड्री का नाम बहुत दूर तक जाता है और कस्टमर बोलते हैं कि वो लॉन्ड्री में जाओ, तुम्हारा कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इससे क्या हो जाता है कि हमारा कस्टमर बढ़ता है, हमारे लॉन्ड्री का नाम बढ़ता है, हमारा नाम बढ़ता है और अच्छा खासा मुनाफा हमें हो जाता है। हम अच्छा खासा चार्ज लगा सकते हैं और कम मेहनत में हम अपना ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। ठीक उसी तरह से एक एक करके इसका भी हम सारे स्पॉट निकाल सकते हैं। तो ऑयल का कौन सा भी दाग हो, पुराना हो, नया हो, डायरेक्ट एक्सल स्टेन स्टोक से उस दाग पे रबिंग करें और फिर ब्रश से करें, दाग हंड्रेड परसेंट निकल जाएगा। फिर दोबारा पूछने की ज़रूरत भी नहीं है ग्रीस का दाग लगा है कैसे निकाले। तो सीधी बात है, दाग पे एक्सल स्टेन रिमूवर लगाइए, इससे रबिंग कीजिए, थोड़ा ब्रश कीजिए, दाग निकल जाएगा। कपड़ा रंगीत हो, वाइट हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर दाग बहुत ही कच्चा हो, बहुत साल पुराना हो, तो तुम इसकी मदद ले सकते हो। पहले एस सी I stain remover डालो दाग पे, फिर एक्सल स्टेन रिमूवर डालो, ब्रशिंग करो, दाग निकल जाएगा, कितना भी पुराना क्यों न हो। इसी तरह से दोस्तों मिलते हैं अगले टॉपिक पे। जय हिंद, जय भारत।